How to fix Amazon Music Not Streaming problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपका जो है Amazon Music पर आप स्ट्रीम नहीं कर पा रहे तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको क्यों आ रहा है और कैसे करके आप इसको फिक्स कर सकते हैं, आज की इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसका कंप्लीट सॉल्यूशन करके बताने वाला हूँ, ठीक है। तो क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कभी-कभी ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है कि हम स्ट्रीम करना चाहते हैं और यहाँ पर दोस्तों हम स्ट्रीम नहीं कर पाते, ठीक है। और दोस्तों इसका जो रीज़न है वो यहाँ पर क्या है और दोस्तों इसका जो सॉल्यूशन है वो भी आपको क्या-क्या करना होगा, ये सभी बातें दोस्तों हम इसी वीडियो के अंदर पे करना है। तो उसके लिए दोस्तों वीडियो के साथ यहाँ पर शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को जरूर क्लिक कर दीजिएगा और दोस्तों हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं, आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और दोस्तों देखते हैं कि कैसे करके इस प्रॉब्लम को भी फिक्स किया जा सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर स्ट्रीमिंग का जो प्रॉब्लम है वो नेटवर्क के होते हैं, ठीक है। तो आपको नेटवर्क को यहाँ पर सबसे पहले तो फिक्स करना होगा। सेटिंग पर जाइए, उसके बाद दोस्तों आपका जो सिम एंड मोबाइल नेटवर्क है उसमें जाइए और दोस्तों अपना सिम सेलेक्ट करके प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप पर जाके नेटवर्क को स्विच कीजिए, ठीक है, बिटवीन थ्री जी टू फोर जी। ये करने के बाद दोस्तों आप जाइए यहाँ मोबाइल नेटवर्क पर, उसके बाद दोस्तों मोबाइल नेटवर्क को सेलेक्ट कीजिए ऑटोमेटिकली या तो फिर आप यहाँ पर मैनुअली सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों आप एक बार जो है आ, क्या कर सकते हैं, आप फ्लाइट मोड करके मोबाइल को रिस्टार्ट कर दीजिएगा। तो इसके बाद दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स होता है। तो दोस्तों ठीक है, अच्छी बात है, ठीक है। और फिर भी दोस्तों आपको प्रॉब्लम आते हैं ये सब सॉल्यूशन करने के बाद भी, तो आप प्ले स्टोर पर जाइए और दोस्तों अपना जो Amazon Music है उसको सर्च करके अपडेट कर दीजिएगा, ठीक है। अपडेट कर दीजिए। अपडेट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर बैक कीजिए, Amazon Music को टैप करके ओपन कीजिए और दोस्तों यहाँ थ्री डॉट्स पर क्लिक करके म्यूज़िक सेटिंग को टैप करके ओपन कीजिए, ठीक है। तो ये करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और दोस्तों आपको यहाँ पर क्लियर कैश कर देना है, ठीक है। आपको यहाँ पर क्लियर कैश करना है। तो ये करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जाना है और कुछ सेटिंग्स करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर स्ट्रीमिंग नेटवर्क प्रेफरेंस। यदि आप दोस्तों यहाँ पर वाईफाई सेट किया हुआ है, ठीक है, और आप वाईफाई यूज़ नहीं कर रहे तो आपको ज़रूर प्रॉब्लम आएगा और आप स्ट्रीम नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर दोस्तों आके आप इसको जो है ऑल कनेक्शन कर दीजिएगा, ऑल नेटवर्क कनेक्शन, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ऑल नेटवर्क कनेक्शन टाइप। तो यहाँ पर दोस्तों ये सेट करने के बाद जो है आप मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर ले और दोस्तों चेक कर लीजिएगा, आपका जो प्रॉब्लम है वो डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। आपको ये सॉल्यूशन करने के बाद दोस्तों जाके चेक करना है, ठीक है। यदि इससे प्रॉब्लम फिक्स होता है तो दोस्तों ठीक है, यदि नहीं हो रहा है आपका प्रॉब्लम फिक्स तो दोस्तों आप सेटिंग पर जाइए, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके ऐप मैनेजमेंट को ओपन कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मैनेज एप्लीकेशन। तो मैनेज एप्लीकेशन की जगह पर आपको यहाँ पर इंस्टॉल ऐप या फिर ऐप मैनेजमेंट करके मिल जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली आपको एप्लीकेशन के अंदर पे आना है और दोस्तों उसके बाद Amazon Music को सर्च करके उसको ओपन करना है और दोस्तों फोर्स स्टॉप कर देना है और साथ ही साथ इसका जो डेटा है उसको भी क्लियर करना है, ठीक है। पूरा डेटा को क्लियर करना है। उसके बाद ऐप परमिशन पर जाइए और परमिशंस को अलाउ कर दीजिएगा और दोस्तों यहाँ पर आपको जाना है रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस और इस सभी को ऑफ कर देना है। ऑफ करके दोस्तों आपको इसे दोबारा से ऑन करना है और ओके कर देना है, ठीक है। तो इसके बाद दोस्तों आपको जो है मोबाइल को दोबारा से रिस्टार्ट करना होगा। रिस्टार्ट के बाद दोस्तों आप जाके चेक कीजिएगा, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो चुका होगा, ठीक है। और दोस्तों बाय एनी चांस यदि प्रॉब्लम रह भी जाते हैं तो आप दोस्तों Amazon Music के एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल कीजिएगा, तो इससे भी दोस्तों प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये सारा जो है कंप्लीट डिटेल्स आ, मैंने आपको यहाँ पर दे दिया है और दोस्तों आपका जो आ, यहाँ पर सॉल्यूशन है वो भी मैंने आपको कम्प्लीटली जितने भी सॉल्यूशन है, जितने पॉसिबल सॉल्यूशन है वो मैंने आपको बता दिया है। आपका जो प्रॉब्लम है इसी सॉल्यूशन के मदद से डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको जो ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.